नमस्कार, सलाम। न्यूज़ क्लिक के इस खास कार्यक्रम चुनाव चक्र में आपका एक बार फिर स्वागत है। मैं हूँ मुकुल सरल। कर्नाटक विधानसभा चुनाव के लिए आने वाली 13 अप्रैल को अधिसूचना जारी हो जाएगी, यानी नामांकन शुरू हो जाएगा और नामांकन की आखिरी तारीख है 20 अप्रैल। यह भी आपको पता है कि मतदान 10 मई को होना है और मतगणना 13 मई को। यही वजह है कि पिछले काफी समय से हमने अपना चुनाव चक्र कर्नाटक पर ही फोकस किया हुआ है और मतगणना तक कर्नाटक को ही फोकस रहेगा, उस पर ही बात होगी। चुनाव चक्र के पिछले एपिसोड्स में हमने कर्नाटक में भ्रष्टाचार, कानून व्यवस्था, हिंदू मुस्लिम की राजनीति, शिक्षा, स्वास्थ्य, रोजगार, किसानों मजदूरों के हालात आदि के बारे में अपने पत्रकार साथियों से बात की। आज हम बात करेंगे एक आम आदमी, एक नागरिक, खासकर महिलाएँ कर्नाटक की व्यवस्था और इस सब राजनीति को कैसे देख रही हैं और उनके मुद्दे क्या हैं, वे क्या सोच रही हैं, कौन सी पार्टी और बातें उन्हें सबसे ज्यादा आकर्षित कर रही हैं या उनके मुद्दों को एड्रेस कर रही हैं। इसी सब पर हमारे साथ बात करने के लिए कर्नाटक के बेंगलुरु से महिला एक्टिविस्ट विमला के एस जी साथ हैं। आपको बता दें कि कर्नाटक विधानसभा में कुल 5 करोड़ 21 लाख वोटर हैं, जिनमें से करीब आधे 2 करोड़ 59 लाख महिला वोटर हैं। तो आधी आबादी है करीब वोटर्स की भी। तो विमला जी से इस सब पर हम बात करेंगे। विमला जी, न्यूज़ क्लिक में आपका स्वागत है। आज हम बात करना चाहते हैं एक नागरिक, एक महिला, एक महिला एक्टिविस्ट, कर्नाटक के बाशिंदे, खासकर महिलाएँ इस चुनाव को कैसे देख रहे हैं, जरा इस बारे में बताइए।
नमस्कार। ठीक है, अभी तो आ, पहले थैंक यू वेरी मच ये मौके के लिए। वो कर्नाटका में वो चुनाव का फीवर शुरू हुआ है। ये सिक्सटीन्थ विधानसभा चुनाव होने वाला है। आ, जैसे आपने बोला है, करीब आधा प्रतिशत महिला वोटर्स है।
तो कुल मिलाकर पचास परसेंट से ज्यादा महिला तो है, मगर महिला का रिप्रेजेंटेटिव्स इस असेंबली में कितना होता है उसके बारे में कर्नाटका का महिला वो वोटर्स भी और पॉलिटिशियंस भी सोच रहे हैं, वो इतना ज्यादा होने वाला नहीं है ऐसा महसूस हो रहा है। असल में इस चुनाव अगले हमारा पूरा पंद्रह चुनाव से थोड़ा ज्यादा अजीब सा लग रहा है, क्योंकि पूरा माहौल ऐसा है, क्योंकि किसी भी सरकार हो वो सरकार का सामने बहुत सारे सवाल तो रहता है, एंटी इनकम्बेंसी तो जरूर रहता है, मगर इस बार हम देख रहे हैं सिर्फ कर्नाटका नहीं है, सारे देश में बहुत सारे स्टेट में और हमारा केंद्र सरकार का भी सरकार ही आ, कुछ दिक्कतें कुछ प्रॉब्लम्स वो तो आगे लेके आ रहे हैं। ऐसा कम्युनलिज्म के बारे में हो, आ, किस लोगों के बीच में ये एनिमिटी या वेनम ये फैलाने का काम सरकार ही कर रहा है। ये तो ये बहुत बड़ा सवाल है महिलाओं के सामने, वो मैं महसूस करती हूँ।
आ, एक महिला के तौर पर, वैसे तो एक महिला एक वोटर एक नागरिक है, पर विशेषकर अगर महिलाओं की बात करें तो महिलाओं के क्या मुद्दे हैं और उन्हें कोई पार्टी एड्रेस कर रही है?
ठीक है, ये सिर्फ कर्नाटका का बात नहीं है, मगर ये कर्नाटका का चुनाव के इसमें हम बातचीत कर रहे हैं तो मैं जरा सा कर्नाटका का इसमें भी ज्यादा फोकस देने के लिए चाहती हूँ। देखो, महिलाओं के ऊपर तो और उनके सामने तो सवाल है वो महंगाई का है। इतना महंगाई बढ़ रहा है, तो फिर ये, ये पोस्ट कोविड का तो बहुत दिक्कतें महिलाओं ने सामने कर रहे हैं। वैसे तो बेरोजगार भी बेरोजगारी भी है और महंगाई भी है। वो टू टाइम्स का खाने का तो बहुत एक बड़ा सवाल खड़ा है महिलाओं के सामने। और इसके साथ कर्नाटका में और भी माहौल है कम्युनलिज्म का। वैसे तो हमारा ये कर्नाटक सरकार ये चुने हुए सरकार नहीं है जो हो रहा है, वो तो आए हैं पिछले दरवाजे से आए हैं जो चुन के, वैसे तो हंग पर असेंबली था और ये congress और जेडी जो जेडीएस का सरकार बने हुए थे, तब वो तो हमें मालूम है सिर्फ कर्नाटका में नहीं कहीं और जगह में भी ये कर रहे हैं। वो सेंट्रल गवर्नमेंट के ये इसमें काम कर रहे हैं, ये आ, वो सीबीआई हो, ईडी हो, आईटी ये हो, ये ये इसको सबको इस्तेमाल करके डराते हैं और कुछ दिक्कतें सामने खड़े रहते हैं सरकार। सो वैसे ही हमारा चुना के आए हुए congress और जेडीएस का एमएलए को उन्होंने खरीदा और कुछ कुछ किया, ऐसा तो वो गवर्नमेंट गिरा के bjp गवर्नमेंट आया है सत्ते पे। सत्ते पे आने के बाद वो क्या कर रहे हैं, वो एक बहुत बड़ा सवाल महिलाओं के सामने भी है, सारे मतदारों के सामने भी है। वैसे तो तब आया कोविड। जब कोविड आया था सारे देश में मिडनाइट अनाउंसमेंट हुआ लॉकडाउन। तब कर्नाटका में इतना ये हंगामा शुरू हुआ, वैसे बाकी स्टेट में भी हुआ, कर्नाटका में भी हुआ। और तब ये पूरा माइग्रेंट वर्कर्स का सवाल आया। माइग्रेंट वर्कर्स का जब सवाल आया तब गवर्नमेंट ने वो ज़िम्मेदारी से वो नहीं उठाया। और ये पूरा हेल्थ का माहौल था और उनका इनकम का माहौल था, उनका रोजगारी का माहौल था, उनका खाने पीने का वो माहौल भी था। मगर हमारा एक उदाहरण मैं देने देने देना चाहती हूँ, वो है हमारा हेल्थ मिनिस्टर। जब ये हेल्थ मिनिस्टर का फर्ज बनता है वो कोविड के जरिए क्या देना है, क्या करना है, गवर्नमेंट हॉस्पिटल को कैसे सुविधा देना है लोगों को, उसके वो करने के बगैर वो उनके फैमिली के साथ स्विमिंग पूल में वो मजा मार रहा था और इतने बेशरम था वो, अपना वो फोटो खींचकर, सेल्फी खींचकर Facebook में अपलोड किया था। तब जब वो कोविड या लॉकडाउन या बेरोजगारी या महंगाई का सवाल सबके ऊपर होता है, मगर महिलाओं के ऊपर ज्यादा से ज्यादा तरफ होता है, क्योंकि घर का रसोई संभालना फर्ज बनता है महिलाओं। और उस समय ही हमने देखा है, सिर्फ कर्नाटक में नहीं, बात सिर्फ इंडिया में नहीं, सारे विश्व में ये डोमेस्टिक वायलेंस का थोड़ा ज्यादा ही होने लगा, क्योंकि आ, वैसे तो सब पुरुष एक जैसे नहीं रहते हैं, फिर भी वो घर में रहना है ना, वो तो थोड़ा सा दिक्कत का बात है पुरुषों के लिए। Men are not ready to stay at home, मगर महिलाओं को तो उनका तो ऐसा लालन पालन ही वैसा होता है, शादी होने के बाद ऐसा करना है, जब माँ बाप के साथ रहता है, तब ऐसा करना है करके, ऐसा तो वो वैल्यूज अब वो तो रहता है हमें, इसलिए वो घरवाली बनकर घर में रहती है, घर के काम का संभालते रहती है, मगर पुरुष वो ऐसा नहीं कर सकते हैं। वो पहले दौर पर जब लॉकडाउन अनाउंस किया, थोड़ी दिन तक तो ये थोड़ा सा पैसा वैसा रहने वाले मिडिल क्लास लोगों को वो तो बहुत अच्छा मौका घर के घर वालों के साथ रह रहे हैं करके, मगर वो मेहनत करके वो तो उस दिन का रोटी उसी दिन कमाने वाले हैं ना, उनका इसमें तो बहुत दिक्कत आया।
तो विमला जी मैं पूछूँगा आपसे कि क्या कोविड इस चुनाव में इफ़ेक्ट डालेगा, प्रभाव पड़ेगा?
मगर जब
क्या कोविड और उसके दौरान जो अव्यवस्थाएँ रही वो भी एक वोटर के मन में है? वोट देते समय वो शायद इन बातों को सोचेगा या वो दौर गुजर गया?
नहीं, वैसे तो वो दौर गुजर नहीं गया है, क्योंकि मैं वही सवाल से जोड़ के ये उत्तर ले देने के चाहती हूँ। ये डोमेस्टिक वायलेंस बहुत ज्यादा हो गया और हमारा अपना सेंट्रल गवर्नमेंट का रिपोर्ट से भी ये जुड़ा हुआ है, डोमेस्टिक वायलेंस में कर्नाटक का एक नंबर आ गया और चाइल्ड मैरिज में कर्नाटक का एक नंबर आ गया। वैसे तो आप जैसे पूछे हैं, लोगों का मेमोरी तो थोड़ा शार्ट रहता है इस पर, मगर जो काम करते हैं, काम से ही उनका जिंदगी बिताते हैं, उन लोगों से जब हम बात करते हैं वो अभी भी वो उसको याद में है, देखो ऐसा हो गया करके, क्योंकि वो महंगाई का ये पूरा माहौल है ना, वो, वो महिलाओं के ऊपर ज्यादा से ज्यादा तरह
जी, जैसे आपने ये डोमेस्टिक वायलेंस की बात की, हमने पिछले एपिसोड्स में जो क्राइम और या कानून लॉ एंड ऑर्डर की स्थिति है उसमें भी कर्नाटक बहुत अच्छी स्थिति नहीं है। इन सब का इफ़ेक्ट एक परिवार, एक महिला, एक समाज पर पड़ता ही है। आपने खास जिक्र किया कम्युनिज्म का, एक सांप्रदायिकता जो है, उससे किस तरह से पूरा समाज या महिलाएँ इफ़ेक्ट हो रही हैं और क्या आने वाले चुनाव में ये एक मुद्दा रहेगा लोगों के मन में और क्या वो इसे सोचकर इसके विपक्ष में या पक्ष में वोट देने जाएँगे?
या वैसे तो कम्युनलिज्म के बारे में हमें तो ये महसूस हो रहा है, मगर अफसोस की बात वही है, लोग कभी-कभी जब चुनाव में वो डिब्बे पे वोट डालने के लिए जाते हैं, ये सब उनके इसमें दिमाग में नहीं रहता है, वो भी एक है। क्योंकि मैं क्यों ये बोल रही हूँ, हमारा पिछले उत्तर प्रदेश का चुनाव का हम थोड़ा याद करेंगे, क्योंकि चुनाव के थोड़ी पहले इतना बड़ा किसान का ये हुआ था और वो लखीमपुरी का वो भी भी हुआ था और हथरास भी हुआ था।
बिल्कुल।
फिर भी भाजपा चुनाव में जीत के आए हैं उत्तर प्रदेश में। तो थोड़े लोग बोलते हैं ईवीएम का करामत है वो करके, मगर हम ऐसा नहीं सोच सकते हैं वो सिर्फ़ ईवीएम का है। मगर लोगों को दिमाग में ये कम्युनल, ये वेनम है ना, वो इतना गहराई से हो चुका है, वो तो समझ नहीं सकते हैं ये महंगाई का, ये बेरोज, बेरोजगारी का और ये कम्युनलिज्म का पूरा मिलजुलावट है, वो मिलजुल जुल कर लोगों को भावनात्मक ज़रिए से अलग से हटाने के लिए ये कम्युनिज्म बीच में लाते हैं करके लोग नहीं सोच रहे हैं। वो कर्नाटका में भी हो ही सकता है, मगर हम चाहते हैं वो नहीं होना है, क्योंकि हमारा chief minister S R Bommai ने एक हमारा ये कोस्टल एरिया साउथ केनरा हम बोलते हैं, मैंगलोर, उडुपी, वहाँ। वो वहाँ इतना वो हम मॉरल पुलिसिंग करके बुलाते हैं। वो दो युवजनों के बीच में एक बॉय और गर्ल्स, अगर वो इंटरफेथ का है तो उसका तो पूरा यही करके रखते हैं। इतना इतना वो काम करते हैं, गैर कानूनी काम करते हैं। जब पत्रकारों ने उनसे पूछा ऐसा ये मॉरल पुलिसिंग हो रहा है, उसके बारे में आप क्या क्या करते बोलते हैं तो, तो एक्शन को रिएक्शन करके बोला। उसका मतलब ये है, अगर कोई समाजघात शक्ति या एंटी सोशल एलिमेंट्स गैर कानूनी काम करते हैं, तब तो वो सरकार का फर्ज बनता है उसको तो वो कंट्रोल में लेके आने का। मगर इधर चीफ मिनिस्टर हिमसेल्फ उसको बढ़ावा देता है, उसका सपोर्ट करता है, और हमारा बहुत सारे मिनिस्टर्स ऐसे ये कम्युनल वेनम फैलाने के लिए है करके बात कर रहे हैं। सो इसलिए वो तो कम्युनलिज्म का असर महिलाओं को ऊपर ज्यादा से ज्यादा पड़ रहा है, मगर हम चाहते हैं महिला इसको भूल ना करे, फिर एक बार एक भूल ना करे, अब भाजपा का चुनाव में फिर से जीतते के आने का माहौल मत बनाओ करके हम रिक्वेस्ट करते हैं महिला मतदाता।
जी, असल लड़ाई जो है कम्युनिज्म से और उसमें पहले मैं एक बार दर्शकों को ये भी बता दूँ कि जो हमारी मेहमान हैं विमला के एस जी, वो हिंदी भाषी नहीं है, उसके बावजूद वो कन्नड़ भाषी हैं, अंग्रेजी बोलती हैं, कन्नड़ बोलती हैं, इतनी अच्छी हिंदी बोल रही हैं कि ये हमें सीखने वाली बात है, हम इतना कन्नड़ बिल्कुल नहीं बोल सकते। तो बहुत शुक्रिया आपका। एक आखिरी सवाल कि क्या अक्रॉस द लाइन, मतलब हम कहें कि मेहनत कश महिला, गरीब महिलाएँ, अल्पसंख्यक महिलाएँ और जो सर्विस में हैं, IT hub है क्योंकि कर्नाटक और खासतौर से बेंगलुरु, सब एक तरह से सोच रही हैं या सबके मुद्दे या चिंताएँ लगभग एक हैं? और एक मुख्य बात क्या रहेगी इस चुनाव में जो चीजें बदल सकती है?
नहीं, वही तो मुख्य बात तो ये कम्युनलिज्म का यही होना चाहिए। हम तो वो कोशिश में लगे हैं क्योंकि हमें हमारा संविधान हमें दिया है इक्वल राइट्स और इक्वल अपॉर्चुनिटीज, वो नहीं मिल रहा है। देखो आ, ये चुनाव का पहले और हमारा ये आखिरी अधिवेशन था विधानसभा का, वो आखिरी अधिवेशन का आखिरी दिन हमारा गवर्नमेंट ने एक बिल पारित किया है, उसमें आठ घंटे का काम से चेंज करके ट्वेल्व आवर्स ड्यूटी को उन्होंने कानून बनाया। उसका मतलब ये है क्यों ये फैक्ट्री में गारमेंट वर्कर्स बहुत है, गारमेंट का इंडस्ट्री है तो बहुत बड़ा इंडस्ट्री है कर्नाटका में, वही हमारा कैपिटल बेंगलुरु में ही है, लाखों के ज़रिए औरतें वहाँ काम कर रहे हैं। वो आठ घंटे का काम ही ज़्यादा है और इसको ट्वेल्व आवर्स का बड़ा एक्सटेंड किया है, उसका मतलब है वो महिलाओं के ऊपर बहुत ज़्यादा बुरा असर वो तो होता है। हम सोचते हैं ये ट्वेल्व आवर्स का वर्क और वो ओटी क्यों करना पड़ता है, क्योंकि वहाँ तो उनको तो ये प्रोडक्शन देना है तो ओटी करना पड़ता है। ओटी भी पहले था फोर्टी एट आवर्स, अब सेवेंटी फाइव आवर्स तक उन्होंने ज़्यादा किया है। उसका असर बहुत बुरी असर महिलाओं के ऊपर पड़ता है।
तो क्या इसके विरोध में कुछ आवाजें उठ रही हैं? और एक बड़ा मुद्दा जो नागरिक समाज, एक जो सिटीजन्स हैं, उनकी तरफ से कोई एक दबाव बनाने की कोशिश सरकार या विपक्ष उनके मुद्दों को एड्रेस करे, अपने जो मैनिफेस्टो है उसमें लेकर आए, कुछ ऐसा दबाव सिविल सोसाइटी बना रही है, बन सकता है?
हाँ, वैसे तो ट्रेड यूनियंस तो इसके खिलाफ तो लड़ाई जारी रखे हैं और यहाँ का विमेन्स मूवमेंट भी। वैसे तो मैं जनवादी महिला समिति में काम करती हूँ, हमारा महिला समिति से हमने ये सब मुद्दा बना के एक विमेन मैनिफेस्टो बना के सब पॉलिटिकल पार्टियों को हमने दे दिया है। आपको तो विमेन रिप्रेजेंटेशन देना ही है और ये कानून के ज़रिए क्या हो रहा है उसको तो सही करना ही है। और कम्युनलिज्म के बारे में आप जो कर रहे हैं वो सिर्फ़ महिलाओं के नहीं, सारी वो हमारा प्लूरलिस्टिक संविधान के खिलाफ है, वो तो हमें नियंत्रण में लेके आना ही है। और क्राइम इतना बढ़ रहा है और जो क्राइम बढ़ रहा है उसको नियंत्रण में लाने के लिए आपको कुछ ना कुछ करना ही चाहिए। और जब वो ये हो रहा था आ, ये अब हमने पहले बताया ना, वो राइट टू चॉइस के ऊपर ये नियंत्रण लाके वो एंटी कन्वर्शन लॉ लेके आए हैं। उसके बदले में हम बोल रहे हैं एंटी कन्वर्शन लॉ नहीं हमें चाहिए, हमें चाहिए anti honour killing law. So आपको एक लेके आना है करके हमने तो ये हमारा महिलाओं का प्रणालिका हमने सब पॉलिटिकल पार्टी को दे चुके हैं।
आपका मैनिफेस्टो, महिलाओं का मैनिफेस्टो, महिला समितियों का, संगठनों का बहुत मजबूत है और मुझे लगता है कि सभी पार्टियों को इस पर अपनी एक नजरिया साफ करना चाहिए और हम उम्मीद करते हैं कि इस मैनिफेस्टो पर ही वोट हो तो बहुत कुछ बदल सकता है। बहुत बहुत शुक्रिया विमला जी आपका, बहुत बहुत शुक्रिया, धन्यवाद।
थैंक यू, नमस्ते।
तो दोस्तों, आपने सुना विमला के एस जी को, एक महिला एक्टिविस्ट, एक जागरूक महिला किस तरह से कर्नाटक की स्थिति, कर्नाटक के चुनाव, कर्नाटक की राजनीति को देख रही हैं, समझ रही हैं। और महिला संगठनों की तरफ से भी जो मैनिफेस्टो, जो घोषणा पत्र एक लाया गया है या मांग पत्र, अगर उस पर सभी पार्टीज, चाहे वो bjp हो या congress हो, जेडीएस हो, जो भी कर्नाटक की राजनीति में सक्रिय हैं, वो इस पर गौर करें, विचार करें और इस पर सहमति जताएं तो काफ़ी कुछ बदल सकता है। चुनाव के माने ही यही हैं, केवल पार्टी ही नहीं, विचार और नीतियां भी बदले तभी उसका कोई मतलब है। तो जुड़े रहिए न्यूज़ क्लिक से, हमारे कार्यक्रम देखते रहिए, आगे साझा करते रहिए, हमारी वेबसाइट पढ़िए, पढ़ाइए, यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं अगले सप्ताह। शुक्रिया, नमस्कार।